नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों लास्ट नाइट RPSC ने आरएस प्रीलिम्स 2021 की आंसर की घोषित की और उस आंसर की में अभी देखो एक तो संशोधित आंसर की होती है जिसमें तो क्वेश्चन Delete होते ही हैं, बट इसमें एडवांस में ही पहले से ही कुछ क्वेश्चन Delete कर दिए गए हैं और अभ्यर्थियों की दो और प्रश्नों पर अब जो है आपत्ति है। हालांकि अभी आपत्ति दर्ज कराने का जो समय है वो आठ ग्यारह से है, आज चार तारीख हो रखी है, अभी चार दिन बाकी है। उसके बाद अगले तीन दिन तक यानी कि आठ नवंबर से लगा के दस नवंबर तक आप आपत्तियां दर्ज करा पाएंगे। तो ऐसे कुछ करके ये कहानी है। हालांकि इससे बहुत पहले एग्ज़ाम हुआ था, तकरीबन एक महीने पहले शुरू हो गया था अपने आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम, तो उसकी जो है ऑफिशियल आंसर की अभी तक नहीं आई। हालांकि इसके पीछे एक रीज़न ये भी है, एक नहीं मैं दो रीज़न बताऊंगा। सबसे पहला रीज़न ये है कि आरएएस जो है वो सबसे एक तरीके से जो प्राइमरी जो आप कहिए कहिए या यूँ कहें सबसे प्राथमिकता वाला जो एग्ज़ाम है वो आरपीएससी का ये आरएस होता है। जैसे यूपीएससी का सबसे जो प्राइम एग्ज़ाम होता है वो यही होता है कि यूपीएससी का जो आपके आईएएस और आईपीएस का जो प्रीलिम्स होता है या मेंस होता है, इंटरव्यू वगैरह, वो सारी प्रोसेस उनके लिए मेन होती है। यूपीएससी के लिए और भी कई तरह के एग्ज़ाम यूपीएससी करवाता है, बट वो उनके लिए सबसे मेन है। वैसे आरपीएससी के लिए सबसे मेन जो है वो आरएस है। इसलिए एक महीने बाद एग्ज़ाम हुआ, फिर भी जो है इसकी आंसर की पहले आ गई असिस्टेंट प्रोफेसर की तुलना में। बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तो उसमें सब्जेक्ट खूब सारे हैं, तकरीबन इकतीस सब्जेक्ट हैं, तो उन सब के आंसर की वगैरह थोड़ा सा समय लगता है जारी करने में। हालांकि जब प्रश्न पत्र बनता है तो उसके आंसर की भी तभी ही तैयार हो जाती है, तो ऐसे कोई दिक्कत तो नहीं होती कि चलो इकतीस की कैसे जारी करेंगे, कोई परेशान नहीं। इकतीस के प्रश्न पत्र भी जारी हुए हैं एक दिन में, तो आंसर की भी हो सकती है। बट खैर जैसे मैंने कहा कि ये सबसे उनका जो है प्राथमिकता वाला एग्जाम रहता है आरपीएससी का। तो दोस्तों जो टाइमलाइन है कि आठ से ग्यारह तक इसमें आप आपत्तियां दर्ज करा पाओगे जो आपको प्रश्न लगते हैं, और ऑथेंटिक आपके पास कोई प्रमाणिकता हो उस प्रश्न की, कोई ऑथेंटिक बुक हो या कोई ऑथेंटिक ऑथर की बुक हो, या फिर जो अपने अलग अलग बुक्स होती हैं जो कि यूजी पीजी में अपने चलती हैं, उस बेसिस पे आप इसमें जो आपत्ति दर्ज करा पाओगे। गाइड नहीं चलेगी, ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। आरपीएससी ने आरएस प्री 2021 की मॉडल उत्तर कुंजी जो है जारी कर दी है, उसमें से कुछ क्वेश्चन Delete है। क्वेश्चन नंबर 37, 38, 61 और 170 जो है वो पहले ही मिटा दिए गए हैं। आयोग ने प्रश्न संख्या सैंतीस, जिसमें ये प्रश्न है कि संविधान सभा समिति के संबंध में, फिर अड़तीसवां क्वेश्चन जो है वो है राजस्थान में लोकायुक्त के संबंध में कथन, इकसठवां प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण और नगरीय लिंगानुपात क्या है, और फिर जो है अगला प्रश्न है वो ये है कि मतदाताओं के मतदान से संबंधित आंकड़ों के आंकड़ों के आधार पर, तो ये डाटाबेस वाला है। तो ऐसे करके चार क्वेश्चन पहले से ही Delete कर दिए हैं। अभी ऑफिशियल आंसर की आई है, इस पे आपत्ति आया है। एक और जो अपने रिवाइज्ड आंसर की है वो जारी की जाएगी। हालांकि रीट में ऐसे कोई नियम पालन नहीं किए गए, रिवाइज्ड आंसर की बाद में आ रही है, रिजल्ट पहले आ रहा है, तो ऐसी जो है चीज़ें भी होती हैं।
और 2018 जब एग्जाम हुआ था पिछला अपने आरएएस प्रीलिम्स, उसमें भी ऐसा कुछ हुआ था और दो प्रश्नों को लेकर अदालत तक के रुख कर लिए थे अभ्यर्थियों ने। तो ये थोड़ी सी बात ध्यान रखने लायक है कि ऐसे ही बेसिस पे ये भर्ती जो है वो कोर्ट पहुंच जाती है। तो थोड़ा सा इसमें सावधानी की ज़रूरत है कि क्या पता भगवान ना करे क्यों कोर्ट पहुंचे, भर्ती सही से अपने टाइम पे पूरी हो, लेकिन ऐसे ही प्रश्नों पे ही जो है अभ्यर्थी पहुंच जाते हैं कोर्ट, ये थोड़ा सा ध्यान रखने लायक बात है। अब देखिए आरएस प्री के पेपर में प्रश्न संख्या 45 में गुरुमुख निहाल सिंह की राजस्थान के प्रथम राज्यपाल की नियुक्ति तिथि पर सवाल उठाया गया। अब देखिए प्रश्न बहुत गहराई से पूछा है, जो कि ये है कि आंसर की में इस प्रश्न का जो उत्तर है, मतलब कि गुरुमुख निहाल सिंह जो कि पहले राज्यपाल थे, उससे पहले हालांकि सवाई मान सिंह रहे, बट वो ओरिजिनली राज्यपाल नहीं थे, क्योंकि संविधान का निर्माण ही जो है वो दोस्तों जो है बाद में हुआ, क्योंकि उन्नीस सौ उनचास में बने थे सवाई मान सिंह, राजा सवाई मान सिंह महाराज बने थे, तो 1950 में अपना संविधान लागू हुआ, तो ये राज्यपाल राष्ट्रपति के सारे जो रूल्स वगैरह है वो जाहिर सी बात है उसके बाद ही लागू होंगे। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन अगर आप वेबसाइट देखोगे, देखिए आगे लिखा हुआ कि राजभवन की वेबसाइट, अभी ये जो अपडेट मुझे मिली तो मैंने राजभवन की वेबसाइट भी चेकआउट की, हालांकि विकीपीडिया पे वगैरह अलग चीज़ें होती हैं तो वो इतनी मान्य नहीं होती, क्योंकि विकीपीडिया एक जो है प्राइवेट कंपनी है उसकी वेबसाइट है, तो उसको इतना मान्यता नहीं है। लेकिन ओरिजिनली अपने राजस्थान की गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है, राजभवन की वेबसाइट, उसमें जो तिथि दी हुई है वो है एक ग्यारह उन्नीस सौ छप्पन से पंद्रह चार उन्नीस सौ बासठ, मतलब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से लगा के पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक जो है पहले जो राज्यपाल अपने राजस्थान के श्री गुरुमुख निहाल सिंह रहे थे। तो दोस्तों इससे समझ आता है कि इस में जो है गड़बड़ कितनी ज़्यादा है, क्योंकि RPSC ने जो उत्तर बताया है वो है 25 अक्टूबर 1956, तो ये बिल्कुल गलत है। 1 नवंबर 1956 जो है वो गलत, वो सही है, 25 अक्टूबर 1956 गलत है। और इसी तरह उत्तर कुंजी में प्रश्न के तीन उत्तर पर अभ्यर्थियों ने सवाल उठाया है और उनका कहना है कि राज्य में गणगौर पर्व जो है वो चैत्र में नहीं भाद्रपद में मनाया जाता है। तो ऐसे करके मैं समझता हूँ कि जो प्रश्न पत्र बना रहा है, कोई भी एक व्यक्ति बना रहा होगा शायद, तो उसको इतना एटलीस्ट समझना चाहिए कि मुझे मैं सही से बनाऊँ, और चलो वो नहीं समझा, लेकिन बाद में जो आंसर की एटलीस्ट जब बनाई जा रही है तो आंसर की तो उसमें संशोधन समझ में चीज़ें हो सकती है ना कि चलो पहले से हम बोनस अंक वाला मैटर कर दें या क्वेश्चन आप ही कैंसिल कर दें कि चलो डेढ़ सौ प्रश्न है, सपोज अगर एग्जाम्पल के रूप में बताऊं तो चलो पाँच प्रश्न हम गलत कर देते हैं तो 145 में से कट ऑफ बनेगी तो भी कोई दिक्कत नहीं। और वो अगर प्रश्न ही गलत बताया है उसमें विकल्प भी एक विकल्प जो है वो सही होना चाहिए, तीन गलत होने चाहिए, लेकिन ऐसा है कि दो विकल्प सही है या चारों के चारों गलत है तो फिर उसके बोनस मार्क्स रख दीजिए। लेकिन RPSC क्या कर रहा है कि गलत को ही सही बताने पे तुला हुआ है। ऐसा ही एक मैटर सेकंड ग्रेड का था, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, तो उसमें यह बताया कि महाराणा प्रताप के घोड़े का जो नाम है वो चेतक नहीं है, राम प्रसाद है। अब बताओ ये कैसे पॉसिबल है? चेतक है, पांचवी के बच्चे को उठा के पूछ लो कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या है, चेतक, चेतक घोड़े रा असवार, एक कविता भी है अच्छी खासी, तो मतलब इतना समझना चाहिए, लेकिन ये थोड़ी सी ना समझी है, पता नहीं क्या रीज़न है। तो ये कुछ अपडेट है दोस्तों अपने ये प्रीलिम्स की जो आंसर की रिलीज़ हुई है उसके ऊपर। और कल मैंने आपको शाम को, रात को एक्चुअल में अपडेट दे ही दिया था, जैसे आधा घंटा हुआ था आंसर की जारी हुए तो मैंने बता दिया था कि आप चेकआउट कर लो, तो आपने चेक कर ली होगी और ये चीज़ें आपको भी नज़र आई होंगी। अब देखिए आगे इस पर क्या अपडेट आता है और जो भी अपडेट आएगी मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। और दोस्तों आप सभी को और आपके जो परिवारजन हैं उनको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। हालांकि आज या आज क्या कहूँ मैं, पिछले दो तीन दिन से समय नहीं मिल पा रहा क्योंकि थोड़ा सा मम्मी पापा के साथ भी टाइम स्पेंड कर रहा हूँ और थोड़ा बाड़मेर भी मुझे जाना था, इसीलिए मैं आपके आंसर नहीं कर पाया, कमेंट्स के जो रिप्लाईज़ हैं वो मैं नहीं कर पाया, उसके लिए आप सबसे क्षमा प्रार्थी हूँ। और जल्द ही मैं आपके कमेंट्स रिप्लाई करूँगा। और तब के लिए तब के लिए जो है आप सेलिब्रेट कीजिए दीपावली अपने फैमिली के साथ, अपने मॉम डैड के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, बीवी बच्चों के साथ, जो भी आपके फैमिली मेम्बर हैं, फ्रेंड्स वगैरह हैं, अगर घर से दूर हैं तो उन सब के साथ सेलिब्रेट कीजिए इस शुभ अवसर को। और ईश्वर से कामना है कि आपके जीवन का हर दिवस, हर एक पल जो है वो इस दीपावली के पर्व की तरह जो है उजालों से भरा हो, रोशनी से भरा हो और आप अपने माता पिता का नाम जो है वो रोशन कर चुके हैं तो और करते रहें, अगर नहीं किया है तो जल्द ही आप रोशन रोशन करें। सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड आ रही है और आगे और भी भर्तियाँ आती चली जाएंगी। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।